तो मैं पूछना चाहती हूँ, एक आदमी का कितना अपमान करोगे, कितना अपमान करोगे, क्या यही है इस देश की परंपरा, आप परिवारवादी कहते हैं, तो भगवान राम कौन थे? भगवान राम को बनवास में भेजा गया, उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म ने भाया, क्या भगवान राम परिवारवादी थे? क्या पांडव परिवारवादी थे? कि वो अपने परिवार की संसकारों के लिए लड़े? और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोकतंत्र को मेरे परिवार के खून में सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हम पे छापे मार कर हमसे कुछ भी करते हमको हमें डराएंगे वो घलत सोचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं झाल झाल